चत्रा सिबर्या प्रखंड के कर्बला मैदान में मुखी मंतरी हिमत सुरेन आपकी योशनाप की सरकार आपके द्वार कारिक्रम में शामिल हुए जहां उन्होंने 470 करोर के विकास योशनाओं की सौगात दी जिसमें 132 करोर की 161 योशनाओं का सलन्यास और 119 करोर की 241 योश दबाकर कोचिंग सेंटर का उद्गाटन किया जहां राजे के चात्रों को ये पियसी की तैयारी करने वाली चात्रों को पढ़ाया जाएगा और कारिक्रम में मुखे मंतरी के साथ मंतरी सत्यानत भोगता बादल पत्रलेक समित कई सांसद और विधायक मौचूद रहे और हम लोग सरकार के मंतरी और हम खुद दिल्ली में जाकर के इस राज में गरीबों के लिए आवास आवंटन के लिए ना करगड़ते रह गए लेकिन इन लोगों ने आवास आवंटन नहीं किया फिर हम लोगों ने सोचा तब तो बहुत मुश्किल होगा तब तो यहाँ पर सब पहड़िया मारा जाएगा सब आदिवासी गरीब दलित मारा जाएगा बहुत चिंतन मन्थन करने के बाद हम लोगों ने नेने लिया है और वो भी एक मजमूत नेने एतिहासिक नेने कि आप बचे हुए जितने गरीब हमारे हैं उन सभी को आवास देंगे जिसका नाम हमने अब आवास रखा है इनका सड्यंत्र सरकार बनने के एक घंटा के बाद से ये सरकार गिरा रहे हैं जब खुद नहीं सकते हैं तो एजन्सियों को पिछे लगाते हैं हक अधिकार मांगते हैं तो एजन्सियों को भगा एजन्सियों हमारे पिछे दोड़ा जयते हैं चिंता मत करो गरीब लोग को हमेशा अपनी लड़ाई लड़नी पड़ी है आज ये पंचाइट का सिवीर जिस तरीके से आप होली दिवाली एद क्रिस्मस का इंतिजार करते है अब ये भी एक तेवार का रूप लेता जा रहा है अब ये आने वाला हर साल ये सिवीर आपके दरवाजे में लगेगा और आपकी समस्या का समधान करेगा हम लोग के आकड़े के हिसाब से आठ लाग लोग को आवास देना है लेकिन हमें लगता है कि आवास की संख्या बढ़ेगी लेकिन आप लोग चिंता मत किजिए एक साल लगे दो साल लगे तीन साल लगे या चार साल लगे हर गरीब को हवास उपलब कराएंगे इसके लिए हर संसाधन की विवस्ता की जाएगे